देखिए दोस्तों, इस फेस्टिवल सीजन पर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की सेल्स में ज़बरदस्त उठापटक हुई है और सभी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर कंपनियों ने अपने सेल्स के नए रिकॉर्ड कायम किए हैं। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि पिछले पूरे साल में बिकने वाले इलेक्ट्रिक स्कूटर की संख्या लगभग अक्टूबर के महीने में बिकने वाले नंबर्स के बराबर हो गई। पिछले साल जिन कंपनियों ने इस मार्केट में कदम भी नहीं रखा था, उन्होंने भी अक्टूबर में अपने नए रिकॉर्ड कायम कर टॉप पोजीशन बनाई है। तो चलिए दोस्तों, इन्हीं नंबर्स पर और ब्रांड पोजीशन में कौन सी कंपनियां टॉप टेन में रही, इन्हीं सब की बात करेंगे आज के इसी वीडियो में। इसी के साथ स्वागत है आपका SKILLGARAGES में। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। दसवें नंबर पर पोजीशन किया है जितेंद्रा ईवी ने। बारहवें नंबर से दसवें नंबर पर आई है जितेंद्रा ईवी। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल ग्यारह सौ दो यूनिट सेल किए हैं, जो पिछले साल अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में मात्र दो सौ अस्सी यूनिट थी। इस हिसाब से कुल दो सौ बानवे परसेंट की ईयरली ग्रोथ दिखाई है जितेंद्रा ईवी ने। जितेंद्रा के J M T one thousand और J M T one thousand H S जैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर मार्केट डिमांड में है। नवे नंबर पर आती है बेनलिंग इंडिया। पिछले महीने आठवीं पोजीशन पर था बेनलिंग इंडिया और इस त्योहारी सीजन पर कुछ खास फायदा ना उठाते हुए नवी पोजीशन पर है। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल चौदह सौ सत्रह यूनिट सेल की है, जो पिछले साल मात्र चार सौ तैंतीस यूनिट थी। दो सौ सत्ताईस परसेंट की ईयरली ग्रोथ के साथ बेनलिंग इंडिया है नवे नंबर पर। बेनलिंग इंडिया के बेनलिंग आइकन, फैल्कॉन और कृति लगभग साठ से सत्तर हज़ार रुपये की कीमत में मार्केट में अवेलेबल हैं। आप अपने बजट और रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे देख सकते हैं। आठवें नंबर पर आया है ओकाया ईवी। पिछले महीने नवे पायदान से आठवें नंबर पर कब्जा किया है। पिछले साल ओकाया ईवी मार्केट में नहीं था। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल उन्नीस सौ सोलह यूनिट सेल की है। इसके क्लासिक, फ्रीडम और फास्ट जैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर जो साठ किलोमीटर से डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज सिंगल चार्ज में देते हैं। सातवें नंबर पर आता है बजाज चेतक। लास्ट मंथ भी सातवीं पोजीशन पर था। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल तीन हज़ार दो सौ पैंसठ यूनिट सेल की है, जो पिछले साल मात्र सात सौ चौवन यूनिट थी। इस हिसाब से साढ़े तीन सौ परसेंट की ईयरली ग्रोथ दिखाई है बजाज ने, लेकिन फिर भी बजाज जैसे रेट्रो लुक वाले इलेक्ट्रिक स्कूटर से लोगों को और भी ज़्यादा उम्मीद रहती है। खैर फिलहाल बजाज का केवल एक ही मॉडल ईवी में अवेलेबल है। अगर रेट्रो लुक में इलेक्ट्रिक स्कूटर आप चाहते हैं तो इसे देख सकते हैं। छठे नंबर पर आया है T V S iQube. Same last month भी छठे नंबर पर था और अक्टूबर दो हज़ार बाईस में भी छठे नंबर पर आया है। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में लगभग पाँच हज़ार सात सौ चालीस यूनिट सेल हुई है, जो लास्ट ईयर मात्र चार सौ छियासी यूनिट थी। लगभग एक हज़ार परसेंट की ईयरली ग्रोथ दिखाई दी है। खैर T V S iQube market में नज़र भी आने लगी है और मेरा पर्सनल ओपिनियन यही है कि T V S iQube electric scooter के रूप में एक अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है।
पांचवें नंबर पर आई है atherenergy, सितंबर में चौथे नंबर पर और अक्टूबर में पांचवें नंबर पर आ पहुंची है एथर। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल सात हज़ार दो सौ छिहत्तर यूनिट सेल हुई है, जो लास्ट ईयर दो हज़ार छह सौ अड़तालीस यूनिट थी। इस हिसाब से लगभग एक सौ चौहत्तर परसेंट की ईयरली ग्रोथ दिखाई है। लगता है डिमांड की वजह से सप्लाई चेन का इश्यू हो सकता है, क्योंकि लास्ट मंथ भी एथर ने अच्छे नंबर पर सेलिंग की थी। एथर एक प्रीमियम सेगमेंट का इलेक्ट्रिक स्कूटर है और प्राइस के साथ साथ इसके इलेक्ट्रिक स्कूटर फीचर्स से भी भरे हुए हैं। नंबर चार की बात करें तो यहाँ आता है hero electric. Hero electric पिछले कुछ महीनों से फर्स्ट पोजीशन से खिसका है। सितंबर दो हज़ार बाईस में थर्ड से फोर्थ पोजीशन पर आ पहुंचा है। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल आठ हज़ार सात सौ तिरपन यूनिट सेल हुई है, जो लास्ट ईयर छः हज़ार तीन सौ सड़सठ यूनिट थी। इस हिसाब से सैंतीस परसेंट की ईयरली ग्रोथ हुई है। हीरो इलेक्ट्रिक के प्रोडक्ट फोटोन, एन वाई एक्स और ऑप्टिमा आदि प्राइस फ्रेंडली होने के साथ साथ रेंज भी ठीक ठाक देते हैं, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने फिलहाल इनकी सब्सिडी पर रोक लगा रखी है, तो शायद इनकी प्राइस में कुछ बदलाव आपको देखने को मिल सके। थर्ड नंबर पर आती है एम्पियर व्हीकल, जिसने पांचवी पोजीशन से छलांग लगाई है तीसरी पोजीशन पर। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल नौ हज़ार आठ सौ अठहत्तर यूनिट सेल की है, जो लास्ट ईयर अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में मात्र एक हज़ार छियालीस यूनिट थी। तो इस हिसाब से आठ सौ चौवालीस परसेंट की ईयरली ग्रोथ की है एम्पियर ने। एम्पियर ने अपना नेटवर्क काफ़ी मजबूत किया है, जिससे कस्टमर तक इसकी रीच बढ़ी और व्हीकल सेलिंग में भी ये अच्छी ग्रोथ पर आ गया। एम्पियर के मैग्नस और रियो जैसे इलेक्ट्रिक स्कूटर मार्केट में अपनी पहचान रखते हैं। नंबर दो पर आती है okinawa. पिछले महीने भी नंबर दो पर, इस महीने भी नंबर दो पर। अक्टूबर दो हज़ार बाईस में कुल चौदह हज़ार एक सौ इक्कीस यूनिट सेल की हैं, जो पिछले साल चार हज़ार इक्यासी यूनिट थी। इस हिसाब से कुल दो सौ पैंतालीस परसेंट की ईयरली ग्रोथ दिखाई है। okinawa के ओकी ninety, Praise plus, Praise pro और ड्यूल जैसे अलग अलग फीचर्स और अलग अलग प्राइस रेंज रखने वाले इलेक्ट्रिक स्कूटर मार्केट में अवेलेबल हैं। फिलहाल हीरो के जैसे ही okinawa की सब्सिडी पर भी सेंट्रल गवर्नमेंट का कुछ डंडा चल रहा है। अब बात करते हैं नंबर वन की, तो इस पर है ola इलेक्ट्रिक। पिछले साल ola ने अक्टूबर महीने में अपना काम भी चालू नहीं किया था और इस पहले त्योहारी सीजन में ही सफलता के झंडे गाड़ दिए। काफ़ी सारे सवाल उठने के बावजूद ola नंबर वन की पोजीशन बनाए हुए है। अक्टूबर दो हज़ार बाईस महीने में कुल सोलह हज़ार एक सौ उनतीस यूनिट सेल हुई है, जो लास्ट ईयर जीरो थी। तो इस हिसाब से ola देश के लोगों को पसंद तो आ रहा है। खैर, यह त्योहारी सीजन सभी इलेक्ट्रिक टू व्हीलर कंपनियों के लिए अच्छा रहा होगा और ईवी के जो नंबर चेंज हुए हैं तो बदलाव की बहार तो आ रही है। आप क्या सोचते हैं इन टॉप कंपनीज और इनकी रैंकिंग के बारे में, इनके प्रोडक्ट के बारे में? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.